नमस्कार आप सभी का हमारे YouTube चैनल में स्वागत है और आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप अपने वोकल की प्रोसेसिंग और एडिटिंग कर सकते हैं तो जैसे कि यहाँ पर देख सकते हूँ हमने एफल शुड़े के अंदर एक वोकल को डालके रखा है दूसरे ने गाया है इस वोकल को और अभी हम इसको प्रोसेसिंग करके दिखाएंगे कि आप अपने vocals को बिल्कुल clean कैसे कर सकते हैं soft कैसे कर सकते हैं कहीं पे loud ज़्यादा है कहीं पे loudness कम है तो आप उसके जो dynamic range है उसको आप कैसे control कर सकते हैं अगर बहुत ज़्यादा सा का आवाज जिसे कि सा जब word आता है तो हम आपको यहाँ पे दिखाएंगे भी और सुनाएंगे भी तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख लिजी हमारा vocal है और चले हम सबसे पहले आपको सुना देते हैं उसके बाद में इसको हम edit करके और फिर processing करके दिखाते हैं तो आपने यहाँ पे सुना और notice भी किया होगा कि कहीं पे loud बहुत ज़्यादा जा रहा है कहीं पे loudness बहुत कम है तो यह होती है dynamic range जिनको हमें compress करना होता है तो सबसे पहले यह चीज और यहाँ पे देख लिजीए कि जैसे कि हमारा vocals है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा impact के साथ में यह word आता है तो इसको थोड़ा सा इस तरह से हम edit कर सकते है fade in, fade out का यूज़ करके और यहाँ पे देखिएगा इस तरह से इसको हम cut कर सकते है तो जहाँ जहाँ पे आपका बिल्कुल blank है जहाँ पे सांस का आवाज बहुत ज़्यादा आ रहा है बीच में तो उसको आप इस तरह से fade in, fade out कर सकते हैं जिससे कि यहाँ पे है यह चीज़े आप यहाँ से कर सकते हैं लाश्ट में भी है इसको आप लगा सकते हैं यह चीज़े करने के बाद में अब next पे हम आ जाते हैं आपे mixer पे और यहाँ पे हमारा vocal है जहाँ पे कोई भी plugins हमने भी डाल के नहीं रखा है सिरिफ हमारा यहाँ पे auto tune है तो इसको में आप से enable कर लेते हैं और enable करने के बाद में अब यहाँ पे देखिए आपका input type है tracking है और उसके बाद में इसका key scale है return speed है, flex tune है natural vibrato भी आपको मिल जाएगा humanize भी मिल जाएगा मैंने पहले से कुछ हैं फे set करके रखा है जिसे इसका B minor है तो हम सबसे पहले आते हैं इसके input type के अंदर input type में क्या होता है कि अगर कोई भी singer high scale में गा रहा है male singer high scale में गा रहा है तो अल्टो टेनर, अगर कोई लड़की है high scale में गा रही तो soprano अगर कोई लड़का base note में गा रहा है तो आप यहाँ से low male select कर सकते हैं कुछ इस तरह से इसका यहाँ पे रहता है इसका input type और retune speed काम करता है आपके vocals को tune करने के लिए जितना आप यहाँ पे बढ़ाओगे इसके retune speed को उतना ज्यादा यहाँ पे जो tuning करेगा आपके vocals को तो अपने हिसाब से इसको यहाँ से आपना कम ज्यादा करके रख सकते तो flex tune को यहाँ पे आप लगबग 8-10% रखिए यह करता क्या है कि जैसे कि अगर इसके full कर देते हैं तो अभी क्या होगा कि autotune आपका काम करना बंद कर देगा कोई भी autotune का कोई भी effect साथ तेरा आजाओ बाहों में मेरी सनम कही यह कुछ इस तरह से काम करता है तो आप इसको 0 या 8-10% रख सकते हो अगर इसको बिलकुल यहाँ पे रखोगे 50% तक तो यह क्या करेगा हाफ आपका autotune करेगा आपके vocals को हाफ ऐसे ही छोड़ देगा तो कुछ इस तरह से इसकी setting होती है second पे आजाता है human age, human age करता क्या है कि पूरे जो लंबा note होता है वो उसको यहाँ पे tune नहीं करेगा वो उसको छोड़ देगा, बिलकुल natural रखेगा, कुछ इस तरह से इसकी setting होती है अपने गाने का skill यहाँ पे हमने हाँ डाल के रखा है उसके बाद में next पे आ जाते हैं हाँ पे हम एक FL studio का stock plugins यूज़ करेंगे fruity compressor यह काम क्या करता है जैसे कि vocal को compress करेगा जैसे कि जो बहुत ज़्यदा loud जा रहा है उसको compress कर देगा, कम कर देगा और एक label में उसके dynamic range को रखेगा तो अभी हम क्या करते हैं सबसे पहले इसको सुनते हैं से आप इसके meter के उपर ध्यान दीजेगा और जो सबसे quiet part होगा उसको देखेगा सबसे loud part जा रहा यहां पर उसको जड़ा ध्यान दीजेगा इसके meter को देखेगा यहां पर हमें ऐसे इसको detast कर देंगे और उसके बाद में इसको थोड़ा साम बढ़ा करते हैं अब यहां पर देखेगा ध्यान दीजेगा सातों जनम तक यह वादा रहा छोड़ू कभी ना साथ तेरा आ जाओ बाहों में मेरी सनम कहीं जिन्दगी का बढ़ा जो सबसे वाट जा रहा है जिसका लॉटनेस कम है वो लगभग 21 के या 20 के लगभग हम्याब मान सकते हैं और सबसे जो लॉट फाट जा रहा है वह 1245 के ऊपण है तरह सर दरे इसका में आपछाण सेट करेंगे सबसे पहले आज तो जनम तक यह वादा रहा- छोड़ूं कभी ना साथ तेरा आ जाओ बाहों में मेरी मैंने इसका लगबग मैंने इस बाइस डीबी यहां पर इसका थ्रिसोड सेट कर दिया अब यहां पर रेशियो को ऊपर ले जाएंगे जितना हम कंप्रेस करना है उसको हम ले जाएंगे लगबग 3-1 या फिर 4-1 रख स सकते हैं यह क्या करेगा कंप्रेस करेगा हमारे वोकल्स को सातों जनम तक यह वादा रहा छोड़ूं कभी ना साथ तेरा अब यहां पर ध्यान दिजिएगा कंप्रेस हो जुका है हमारा वोकल्स जो पीक बहुत ज़्यदा लाउड जा रही थी मैंस 12 डीबी के ऊपर अब य आपका काम होता है कि कितने जल्दी यह कंप्रेसन को स्टार्ड करेगा यहां लगबग 15 मिली से यह थोड़ा साथ इसको कम भी रख सकते हो अपने हैसाप से वोकल्स के इसाप से और रिलीज को लगबग 200,500, 300 तक अपना रख सकते हैं कि कितने जल्दी कंप्रेसन बंद होग अब जितना यहाँ पर आपका volume reduce हुआ है, compress करने के बाद में, आप इसको यहाँ से बढ़ा सकते हो, लगबग 2 db, 3 db सातों जनम तक ये वादा रहा, छोड़ू कभी ना साथ तेरा आजाओ बाहों में मेरी सनम कहीं जिन्दगी का अब यहाँ पर जड़ा नोटिस कीजिएगा, जो loud fart जा रहा था बहुत जदा, वो यहाँ पर उसका जो dynamic range है, जो peak बहुत जदा जा रहा था, वो यहाँ पर compress हो चुका है और जो quiet fart था, जो दब जा रहा था, वो भी यहाँ पर निकल के आ रहा सामने, सब यहाँ पर सबका label यहाँ पर बराबर हो चुका है, जैसे कि अब इसको हम बंद करके सुनते हैं सातों जनम तक यह वादा रहा, छोडू कभी ना साथ तेरा, जो सात तेरा है, बहुत जदा quiet fart है, बहुत जदा दब जा रहा है, अब compress के बाद में सातों जनम तक यह वादा रहा, छोडू कभी ना साथ तेरा, तो हमारा vocal यहाँ पर बिल्कुल अच्छी तरीके से compress हो चुका है, और अब यहाँ पर हम next plugins यूज करने वाले हैं, एक और compressor सेले थिरिये mono, यह पूरे vocal को यहाँ पर compress करेगा, एक पीक को यहाँ पर compress नहीं करेगा, पूरे vocal को compress करेगा यह सातों जनम तक यह वादा रहा, छोडू कभी ना साथ तेरा, आ जाओ बाहों में मेरी सनम, कहीं जिन्दगी का ठीक है, पूरे vocal को यहाँ पर compress करेगा और काफी हद तक आपका vocal है, पर अच्छा करनी की कोस्स करेगा, उसके बाद में यहाँ पर हम next plugins के उपर आजाते हैं, fruity parametric q2, आप यह लगा सकते हो, एक stock plugins से FL studio का, या फिर अगर आपके पास 5 filter pro q3 है, तो आप उसको भी use कर सकते हो, इसका low और high cut करने के लिए, यहाँ से हम right click करेंगे, और यहाँ पर इसका high pass है, वो cut करेंगे, फिर से right click करेंगे, order के उपर जाएंगे, और कुछ इस तरह से, हम अपने vocal को सुन करके, जितनी frequency cut करना है, वो हम यहाँ पर cut करेंगे, या तो आप यहाँ पर आईएगा, इन में से कोई भी, यह वाला, जो fourth number वाला preset है, आप इसको भी use कर सकते हैं, सातों जनम तक, यहाँ पर होता क्या है, कि जो यह frequency होती है, वो सुनाई नहीं देती है, यह मड़ी sound होता है, बहुत बेकार sound होता है, यह सुनाई नहीं देगा, लेकिन हमारे vocal को यह पर खराब करेगा, हम चाहते हैं कि वस frequency को बिल्कुल पूरी तरीके से यहाँ पर खतम कर सकें, जिससे हमारा vocal बिल्कुल निकल के आए सामने, और अच्छा सा बिल्कुल clean और soft सुनाई दे, अब यह बिल्कुल इतनी frequency यहाँ पर बिल्कुल पूरी तरीके से cut हो चुकी है, यहाँ से अगर हम right click करते हैं, अगर low pass करते हैं, तो यहाँ पर सुनिएगा इस frequency को, जितनी मैंने cut की थी, अगर आप ध्यान से सुनोगे, अगर आपके पास headphone है, तो बहुत मामूली सा लगबग, एक दो प्रिसेंट आपको यहाँ पे बहुत ही बेकार sound आपको सुनने को मिल रही होगी, वही मैंने frequency यहाँ से पूरी तरीके से cut की है, जिससे हमारी frequency, जो हमारे vocal की frequency है, बेकार वाल तक ये वादा रहा, छोड़ूं उसके बाद में, अब यहाँ पे हम next plugin से यूज़ करने वाले हैं, DSR Mono DSR Mono का काम होता है कि जिसे कि अगर सा का आवाज है, सा बहुत ज़्यदा कानों को चुभा रहा है, सुनने में अच्छे हैं नहीं लग रहा है, तो उसको हम यहाँ से हटा सकते हैं, उस frequency को हम remove कर सकते हैं, बिल्कुल पूरी तरीके से तो अब हम दिखाएंगे कि एक काम कैसे करेगा, सबसे पहले देखते हैं कि सा का जो सब्द है, वो है कहाँ पे, जिसे कि यहाँ से, अब आप ध्यान से सुनिएगा, अगर आप headphone नहीं लगाया तो एक बार आप headphone जुरूर लगा लिजिएगा, सा के word को आप अच्छी तरीक बिल्कुल खराब जाएगी, आपका sound भी यहाँ पर बिल्कुल पूरी तरीके से दप जाएगा, तो यह processing के अंदर यहाँ पर आते हैं, जब सारी चीज़ आप अच्छे से करोगे, तो आपका vocal है पर बिल्कुल mixing के time, track के साथ में जब आप mix करोगे उसको, तो काफी हद तक बिल्कुल ट्रेक यहाँ पर soft sound करेगा, अब इसको threshold को हमें आसे कम करेंगे, और यहाँ पर side chain आजाता है, यहाँ पर देख सकते हो, हमें bend fast नहीं लेना है, bend fast मतलब यह low और high को यह cut करेगा, लेकिन हम चाते सिर्फ यह highs को ही cut करें, उसकी frequency है, frequency आप अपने साब से इसको set क कर सकते हो, या तो आप इसको ऐसे रखिए, और यहाँ पर split है, ideal wide है, इस तरह से आप set कर सकते हो, फिर आप यहाँ पर आना है, thirisold के ओपर, main काम आपका होता है side chain और thirisold का, बाकि आपको छेड़ना नहीं है, अब हम इसको सुनते हैं, सुनते हुए thirisold को नीचे अगर हम इसको ज्यादा कर दे रहे हैं, तो क्या हो रहा है कि हमारा वोकल यहाँ पर दब जा रहा है, तो इस तरीके से इतना आपको यहाँ पर नहीं करना है, देखते हैं बहुत ज़्यादा हमारा वोकल यहाँ पर दब जा रहा है, तो इसको थोड़ा सा उपर ही रखेंगे हम हम इसको लगबग मैनस 24 डीवी यहाँ पर थिरिसोड को यहाँ पर कम कर सकते हैं क्योंकि इतने पर हमारा आवाद भी अच्छा रहा है जो सा का आवाज, जो सा के साथ में जो सीटी की जैसी जो फ्रिकुंसी हो बहुत ज़्यादा लाउड हो जा रही है, वो भी यहाँ पर बिल्कुल पूरी तरिके से कट हो चुकी है, इसको यहाँ पर बंद करके आपको सुनाते हैं और अब यहाँ पर अन करके सुनाते हैं, बहुत हाथ तक यहाँ पर जो सा का आवाज है, वो यहाँ पर बिल्कुल पूरी तरिके से रिमूव हो चुका है, अब यहाँ पर नेक्स्ट प्लगिन्स हम लेंगे, एपी आई पांसो साथ मोनो, काफी अच्छा है, और एक्यू के बहुत सारे प्लगिन्स आते हैं, आप कोई और भी यहाँ पर हाथों के मेह ली का यहाँ पर हम रिकार्डिंग शाइब नेक्स्ट नेक्ता रहे हैं तो हम यहाँ पर कीड़ा को यहाँ च्छेडेंगे, क्योंकि यहोग जो कीबॉर्ड है यहाँ पर जो हमारा recording हो रहा है तो उसका मैंने की सेट के रखा है कि किसे में recording करनी है किसे वीडियो को पाउस करना है तो यहाँ पर हम वो नहीं लिखेंगे आर से यहाँ पर यहां पर दो यहाँ पर यहां पर मूज करेंगे fruttyya milto और iya r को थोड़ा सा बढ़ाएंगे wait को बढ़ाएंगे और size को थोड़ा सा बढ़ा देंगए यहां FE за uh को इतना करने के बाद में अब ये हमारा वोकल है पर रिवर्ब के साथ में नहीं सुनाए देगा तो हमें क्या करना पड़ेगा रिवर्ब के साथ में इसको साइड चैन करना पड़ेगा तो जिसे कि ये रिवर्ब है इसको हमें इससे साइड चैन करना पड़ेगा अब हमारा है पर रिवर्व काम करने लगा जब तक इसको साइड चैन नहीं करेंगे तब तक रिवर्व हमारा है पर काम नहीं करेंगा ये चिद्ध्यान दीजेगा साथों जनम तक ये वादा रहा छोड़ू कभी ना साथ तेरा आजाओ बाहों में मेरी सनम कहीं जिन्दगी का भरोसा है क्या नेक्स्ट हम प्लगिन से यापर यूज करेंगे डिले फ्रियूटी डिले और यहाँ पर जाएंगे प्रिसेट के ओपर यहाँ ले लेंगे हैं पिंग पॉंग और फिर इसका टाइम सेट करेंगे लेगन यहाँ पर सबसे पहले हम इसको राउट कराना होगा डिले के साथ में पहले हम क्या करेंगे यहाँ जो रिवर्ब में इफेक्ट डालके रखा है इसको पहले हाँ से हटा देंगे रिवर्ब का हम यहाँ पर सेटिंग कर चुके हैं कितना हमें रिवर्ब रखना है कितना उसका रूम सैज रखना है कितना उसका डिले डीके रखना है उससारा हमने पाएंगे तो एक जब आप काम करें इसके पर तो जो पहले से अपने डिले लगा के रखा होगा उसको बंद कर दीजिएगा बात में आप चालू कर सकते हो जब पूरा है पर सेटिंग इसकी कम्प्लीट हो जाए सातों जनम तक ये वादा रहा छोड़ू कभी ना साथ तेरा आजाओ बाहों में मेरी सनम कहीं जिन्दगी का भरोसा है क्या कहीं जिन्दगी सातों जनम तक ये वादा रहा छोड़ू कभी ना साथ तेरा आजाओ बाहों में मेरी सनम कहीं जिन्दगी का भरोसा है अब यहां से सबको हम डिले और रिवर को सबको हैं पर चालू कर देंगे और अब यहां से एक बार हम पूरा वोकल हैं पर सुनके देख लेते हैं हाथों पे महंदी तेरे वो हो मेरे नाम की खुदा से मांगूं यही हाथों पे महंदी तेरे सातों जनम तक यह वादा रहा छोड़ूं कभी ना साथ तेरा शादी के जोडे में जब आओगी कसम से हमें तरपाओगी घूंगट उठाओ तो इस तरह से आप अपने बोकल की प्रोसेसिंग कर सकते हैं जिस तरह से हमने बताया है आप अपने बोकल के यहां पे ट्यूनिंग कर सकते हो और यहाँ पे compress कर सकते हो अपने vocal को और EQ कर सकते हो DSR mono का आप यूज कर सकते हो जो frequency बेकार हैं उनको आप यहाँ पे cut कर सकते हो अपने हिसाब से उसका high and base frequency को अपने हिसाब से set कर सकते हो तो दोस्तों अगर आपको जानकर एच्छे लोगी तो प्लीज वीडियो को लाइक किजेगा और हमारे इस इटूब चैनल को सब्सक्राइब जोरू कर दीजेगा